कि आपको पता है भारत के पाँच सरापित जग वहाँ पर चाने से लोग आज भी कतराती है कहा चाहता है कि सुरज चलने के बाद यहां रुकने वाले लोग अमिसा के लिए पत्तर के बन जाती है आखिर में यहां गाउ आज भी डायन के डर से तिरा हुआ है कहा चाहता है कि ये वहीं कुण है जिसे फगवाल सिव ने अपने त्रिसुल से बनाया था जिससे निकले पानी को पेकर माता पार्वती ने अपनी प्यास बुजाई थी चानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहे चंता चनादन के साथ वीडियो की सरुवात करते हैं दोस्तो दुनिया में बहुत से देश से जहां पूत प्रेत, बुरी सक्तिया और आत्मा ओव में यकिन करते हैं कुछ के लिए ये महज अन्विश्वास होता है, वही कुछ लोगों के लिए बाती काल्पनिक लगती है, भारत भी ऐसा ही देश से जहां ऐसी चीजों पर लोग आसानी से यकिन कर लेते हैं हमारी यहां बहुत सी जग़ स्रापित मानली चाती है, और पूरानी कहानियों से चोड़कर उन्हें देखा जाता है आज हम आपको पारत की ऐसे ही पांच स्रापित जग़ों के बारे में बताने चा रहे हैं, जहां सालों से लोग चाने से दबराते आये हैं क्योंकि उन्हें डर रहता है कि महाखा श्राप उनके उपर न लग जाई दोस्तो रूपकूंड चील उत्राखंड के चमोली चीले में स्ती थी यहां एक ग्लैसियर चील है जो गटबाल हिमाले में पांच जार उन्तिस मीटर की उच्चाई पर ही साल 1942 में नंदा देवी सिकार आरक्षन के रेंजर एज के मादवल ने इस चील में सेकड़ो नर कंकाल देखे थी दोस्तो चील में इतर उदर बर्फ में इंसानी हडिया दबी हुई है इसलिए इसे कंकालों की चील भी कहा जाता है वैगिनानी करीब 25 साल से भी ज्यादा समय से इन कंकालों का अधियन कर रहे है दोस्तो कहा जाता है कि इस चील के आसपास नर कंकाल, अस्तिया, गहने, बरतन, चपल और विबीन उपकरन आज भी विखरे हुए है बताया जाता है कि एह हड़िया 19 सदी के उद्रात की है इस जेल में लगपक 200 से ज्यादा कंकाल आज भी मोजूद है कुछ दावे किये चाते है कि एह वही कुन है जिसे पगवान सिवने अपने त्रीसूल से बनाया था जिसे निकले पाने कोपी कर माता पार्वती ने अपनी प्यास बुजाई थी दोस्तो पिठोरिया चारकन के राचे चिले के कांके बलोक में स्थीद एक गाउ है पिठोरिया गाउ में राजा चगतपाल सी का किल्ला है यह किल्ला 223 साल पुराना है इस किल्ले की दिवारे अंगरेजी हुकुमोत के खिलाब लड़ाई में कुर्बारी देने वाले सहीदों और गद्दारों की कहानी बया करती है दोस्तो 1857 के प्रतम 77 संग्राम में राजा जगतपाल ने क्रांथी कारियो को रोखने के लिए पिठोरिया काटी की खेराबंदी की थी वेक रांथी कारियो की हर गती विदि की जानकारी अंग्रेजों तक पहुचाते थी पौराणिक कथाओं के मुताबिक प्रतम नागवनसी राजा मड़ी मुकूट रैने पिटोरिया के पास सुर्ये प्रति मा की स्तापना की थी मानियता है कि यहां एक सापित किला है यहां हर साल बिजली गिरती है किले की खंडर में तबिल होने की वजबी बिजली गिरना ही बताई जाती है इस किले में कभी सो कमरी हुआ करते थे लेकिन अब एक भी कमरा नहीं बचा है दोस्तो गंदर्वापुरी गाव भारत के बहुत काल के चहिन इत्यस का गवा है दोस्तो पले इस गाव का नाम चंपावती था चंपावती के पुत्र गंदर्वासेन के नाम पर बाद में इसका नाम गंदर्वापुरी हो गया गंदर्वासेन सको को हराने वाले राजा थे बाद में इस सामराजय के राजा बने विक्रमादित्य ने उज्जेन को राजय की राज़दानी बना दिया गंदर्वपुरी का इतियास लगबग 21 साल पूराना है यहां सिल्फ कला के कई नमूने जगजगब बिखरे हुए है गंदर्वपुरी में फासान प्रतिमाओं और कलाकृतियों का संक्रले है इसके हर गर की निव, दिवार, खेट, सीडियों में पगनाव सिस पाए गए है गंदर्वपुरी का एक रहस्य है कि यहां के गंदर्वशेत मंदीर के गुम्मद के नीचे एक पीली रंका नाग है इस नाग को इच्छा तरी नाग कहा चाता है और इसके चारों और कई चुहे परिक्रमा करते है हाला कि आज तक किसी को यहां रहस्य पता नहीं चल पाया है दोस्तो किराडू मंदिर पगवन सिव का मंदिर है यहां मंदिर सदियों पूराना है और यहां 11 सताबदी के सिलालेक अभी भी मौझूद थे इसे राजस्तान का खजुराओं भी कहा जाता है दोस्तो इस मंदिर को 14 सताबदी में बनाया गया था इत्यास कारों के बुता भी किसका निर्मार परमार वंस के राजा दुलल साल राज और उनके विवनस जोने किया था इस मंदिर में पाँच मंदिर है चेन में से केवल विश्णू मंदिर और सौमिस्वर मंदिर ही ठीक हालत में है किराडू मंदिर और उदैपूर के अंबिका मंदिर की स्थापत्य सैली मज्यप्रादेस के खजुराओ मंदिर की सैली से ज्यादा मिलते चुलती है इसलिए किराडू मंदिर को राजस्तान का खजुराहो कहा जाता है किराडू मंदिर धार रेगिस्तान की भारत पाकिस्तान सिमा के पास थी थे यह सॉलंकी सैली में बना है और इसे सापित माना जाता है दोस्तों यह मंदिर अपने रहष्य के लिए दुनिया पर में मस्यूर है इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि सुरच टलने के बाद यहां रुकने वाले लोग हमेशा के लिए पत्थर के बन जाते हैं इस खौपनाक रहस्य की वज़े से यहां कोई भी साम टलने के बाद नहीं ठरता मानियता है कि इस रहस्य के पीछे एक साथू का स्राप है यहां के लोगों का कहना है कि आज तक कोई भी व्यक्ति साम टलने के बाद इस मंदिर से वापस नहीं लोटा है लोगों का मानना है कि चो लोग पत्थर बन गए थे वो समय के साथ रेत में बदल गए और अब इस चग को सापित मान लिया गया है नमबर फाइव हारा गुलल गाव दोस्तो हारा गुलल गाव महारस्ट के लातुर जीले में है कहा चाता है कि पंदरवी सतापदी में यहां से काले चादो से डायन बनने की परमपरा शुरू हुई थी आज भी यहां गाव डायन के डर से तीरा हुआ है और कई चीजे यहां रात के समय में करने की मनाई है यहां कोई भी व्यक्ति रात के समय पेड़ के आसपास नहीं सोता है और पेड़ में खील नहीं ढोकता है और नव पेड़ के पास मुत्रविसरजन करता है माना चाता है कि ऐसी गल्दी करने पर डायन बुरा हाल कर देती है दूस्तो इस वीडियो के जरिए भारत के ऐसे टोप 5 सरापित जगह के बारे में बताया है इस वीडियो के बारे में आपकी क्या रहे है कॉमेट सेक्षेन में चरो लिखे और हाँ चेनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए मिलते हैं एक नए टॉपिक्स के साथ तब तक के लिए चैहिंद